हेलो स्टूडेंट्स, आज हम डिस्कस करेंगे आयोनाइजेशन एनर्जी, जिसे हम आयनन एंथैल्पी के नाम से भी जानते हैं। तो आयनन एंथैल्पी क्या होता है, क्या ये सिर्फ आयंस के लिए होता है, और हम इसकी वैल्यू को कैसे निकालते हैं, हम कैसे इसके ऑर्डर को समझ पाएंगे पीरियोडिक टेबल में, तो इन सभी बातों को आज हम समझेंगे। मैं प्रिया सिंह आप सभी का vyutpatti की ई पाठशाला में बहुत स्वागत करती हूँ। तो बच्चों, आज हम जिस टॉपिक को पढ़ने जा रहे हैं ये भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। वैसे सारे टॉपिक इंपॉर्टेंट होते हैं, लेकिन आप ये याद रखिए कि जो बेसिक टॉपिक होते हैं class 11th के, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं आपके ऑर्गेनिक में हो या इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री या फिजिकल केमिस्ट्री में। तो इसलिए बेसिक को हमें बहुत अच्छे से समझना है, उस पर बहुत सारे क्वेश्चंस को भी करना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। तो बच्चों, आज हम आज तत्वों के वर्गीकरण एवं गुणधर्मों में आवर्तिता में हम डिस्कस करेंगे आयनन एंथैल्पी के बारे में कि आयनन एंथैल्पी क्या होता है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। आयनन एंथैल्पी, IONIZATION ENTHALPY, यहां पर हम इसे आयोनाइजेशन एनर्जी या आयनन एंथैल्पी भी कहते हैं। तो आयनन एंथैल्पी क्या होता है, आइए मैं आपको एक बेसिक आइडिया पहले दे देती हूँ। तो आइए स्टार्ट करते हैं। IONIZATION ENTHALPY, जिसे हम जब सोडियम अपनी गैसीय अवस्था से सोडियम प्लस गैसीय अवस्था में परिवर्तित हो जाता है, यहां पर इलेक्ट्रॉन को रिमूव किया गया है, यहां पे इलेक्ट्रॉन को निकाला गया है। तो सोडियम, यहां पर दो तीन चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है। पहला कि आपका जो तत्व होना चाहिए वह गैसीय अवस्था में होना चाहिए और वहां पर हम एक इलेक्ट्रॉन को निकालते हैं, तो इस तो इसे ही हम आयनन एंथैल्पी कहते हैं। तो आइए समझते हैं कि आयनन एंथैल्पी और क्या होता है। तो देखिए, तत्वों द्वारा इलेक्ट्रॉन त्यागने की मात्रात्मक प्रकृति आयनन एंथैल्पी कही जाती है। जैसे हमने देखा कि सोडियम, सोडियम प्लस में बदल गया, तो यहां पर तत्व हमारा सोडियम है और सोडियम यहां पर आयन में परिवर्तित हो गया है। तो तत्वों द्वारा इलेक्ट्रॉन त्यागने की प्रकृति, मतलब यहां पर सोडियम ने अपने एक इलेक्ट्रॉन को त्यागा है, तो इसे ही हम आयनन एंथैल्पी कहते हैं। हम इसकी डेफिनेशन पे और देखते हैं। देखिए, तलस्थ अवस्था जिसे हम ग्राउंड स्टेट बोलते हैं, यहां पर सोडियम ग्राउंड स्टेट में है जिसे हम तलस्थ अवस्था बोलते हैं।
उसके उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो कि लिखा है कि आइसोलेटेड गैसियस एटम, मतलब यहाँ पर जो हमें सोडियम की अवस्था चाहिए वह गैसीय अवस्था होनी चाहिए, वो भी अकेला। यहाँ पर हमने क्या देखा कि सोडियम अकेला था, उसके साथ कोई दूसरा तत्व प्रेजेंट नहीं था। तो यहाँ पे दो बातें बहुत इंपॉर्टेंट है। पहला कि आपका जो तत्व होना चाहिए वह ग्राउंड स्टेट में होना चाहिए। दूसरा, यहाँ पर वह गैसीय अवस्था में होना चाहिए, जो हमने वहां पर जी के फॉर्म में लिखकर आपको दिखाया। फिर यहाँ पे लिखा है कि बाह्यतम इलेक्ट्रॉन को बाहर निकालने में जो ऊर्जा लगती है उसे तत्व की आयनन एंथैल्पी कहते हैं। हम जानते हैं कि सोडियम जिसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास दो आठ एक होता है, इसके बाह्यतम कोश में एक इलेक्ट्रॉन होता है। उस एक इलेक्ट्रॉन को निकालने के लिए जितनी ऊर्जा की आवश्यकता होती है उसे ही हम आयनन एंथैल्पी कहते हैं। तो यहाँ पर हमें तीन बातें समझ में आई कि सबसे पहला आपका तत्व यहाँ तलस्थ अवस्था यानी ग्राउंड स्टेट में होना चाहिए। दूसरा, यहाँ पर हम सिर्फ गैसीय परमाणु को ही लेंगे, जैसा कि आप देख सकते हैं आइसोलेटेड गैसियस एटम, इसका मतलब है कि यहाँ पर तत्व अकेला होगा। उसके बाद यहाँ पर हम उसके इलेक्ट्रॉन को निकालते हैं तो उसके लिए हमें बाहर से ऊर्जा देने की जरूरत पड़ती है, बाहर से ऊर्जा देनी पड़ती है तभी वह इलेक्ट्रॉन को निकाल पाएगा। तो इसे ही हम आयनन एंथैल्पी कहते हैं। तो आइए जरा हम इसे समझते हैं। यहां पर बच्चों आप देख सकते हैं कि सोडियम यहां पर गैसियस अवस्था में है, इसकी अवस्था गैसियस है। तो यहां पर अगर हम इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखें तो आप देख सकते हैं दो आठ एक, यहां पर दो आठ एक, यहां पर इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास दो आठ। तो यहां पर हमने क्या देखा कि हमने इस इलेक्ट्रॉन को निकालने के लिए ऊर्जा प्रदान की, हमने इस एक इलेक्ट्रॉन को निकालने के लिए बाहर से ऊर्जा प्रदान की। मतलब यहां पर जब हम किसी तत्व की गैसीय अवस्था में ऊर्जा प्रदान करते हैं एक इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए, तो उसे ही हम आयनन एंथैल्पी कहते हैं। तो ये चीज हमें यहाँ पर समझ में आई। अब देखिए जैसे यहाँ पर हम इस पहले यहाँ पर एक इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए हमने ऊर्जा प्रदान की, तो इसे हम आयोनाइजेशन एनर्जी भी बोलते हैं, आयनन एंथैल्पी भी बोलते हैं। तो यहाँ पर ये वैल्यू पहले के लिए आई ई वन हमने यहाँ पर लिख दिया, क्योंकि यहाँ पर ये फर्स्ट आयोनाइजेशन एनर्जी है, फर्स्ट आयनन एंथैल्पी है एक इलेक्ट्रॉन बाहर करने के लिए। तो ये चीज यहाँ पर क्लियर है कि हमें जब किसी तत्व की गैसीय अवस्था में एक इलेक्ट्रॉन बाहर करने के लिए बाहर से ऊर्जा की जरूरत होती है और इसे ही हम आयनन एंथैल्पी कहते हैं। तो आइए आगे देखते हैं।
यहां पर आयनन एंथैल्पी को सामान्यतः किलो जूल प्रति मोल इकाई में व्यक्त किया जाता है। मतलब यहां पर आयनन एंथैल्पी का ये यूनिट दिया है, यहां पर किलो जूल पर मोल। नेक्स्ट स्लाइड पे हम देखेंगे कि द्वितीय आयनन एंथैल्पी क्या होती है। जैसे ही यहां पर हमने देखा सोडियम के केस में कि सोडियम अपनी तलस्थ अवस्था यानी ग्राउंड स्टेट में था, वहां पर हमने एक इलेक्ट्रॉन निकाला, लेकिन अब हम एक दूसरा इलेक्ट्रॉन निकालने की कोशिश करेंगे तो उस ए हम द्वितीय आयनन एंथैल्पी कहेंगे। तो आइए हम देखते हैं उदाहरण के माध्यम से। तो बच्चों यहां पर देखिए कि यहां पर सोडियम प्लस गैसियस अवस्था में है। अब हम इसमें से और एक इलेक्ट्रॉन को बाहर कर दे तो ये सोडियम टू प्लस हो जाएगा और दो कॉमा सात। तो यहां पर हमने एक और इलेक्ट्रॉन बाहर किया, इसका मतलब कि यह हमारी आयोनाइजेशन एनर्जी टू कहलाएगी। तो यहां पर हमने क्या देखा, आप यहां पर एक चीज नोटिस करिए कि यहां हमने हर बार सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन निकाला है। पहली बार जब तलस्थ अवस्था से हम सोडियम प्लस बनाते हैं तो यहाँ पर एक इलेक्ट्रॉन निकालते हैं, और जब सोडियम प्लस से सोडियम टू प्लस बनाते हैं तो यहाँ पर एक इलेक्ट्रॉन निकालते हैं। तो यहाँ पर ये चीज हमें समझ में आती है कि आयोनाइजेशन एनर्जी वन और आयोनाइजेशन एनर्जी टू में क्या डिफरेंस है। आप एक बार में दो या तीन इलेक्ट्रॉन नहीं निकाल सकते हैं, आपको एक एक करके इलेक्ट्रॉन को निकालना है। तो ये आयनन एंथैल्पी में बहुत जरूरी है बच्चों को समझना। अब आगे बढ़ते हैं। सर्वाधिक शिथिलता से बंधे दूसरे इलेक्ट्रॉन को पृथक करने के लिए दी गई ऊर्जा को द्वितीय आयनन एंथैल्पी कहते हैं। तो यहां पर हमने क्या समझा कि सोडियम प्लस से जब हम सोडियम टू प्लस की अवस्था में गए तो उस अवस्था को हम द्वितीय आयनन एंथैल्पी कहते हैं। और यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट चीज है कि हम किसी भी अवस्था में जाएं वहां पर गैसीय अवस्था होना बहुत जरूरी है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। फिर हम आगे बढ़ते हैं। परमाणु से इलेक्ट्रॉन को पृथक करने में हमेशा ऊर्जा की आवश्यकता होती है, अतः आयनन एंथैल्पी हमेशा धनात्मक होती है। इसका क्या मतलब है? देखिए, आपके पास सोडियम परमाणु है। अब सोडियम का परमाणु में जो इलेक्ट्रॉन यहां पर स्थित है एक, ये अपने से तो बाहर जाएगा नहीं, यहाँ आपको ऊर्जा देनी पड़ेगी, यहाँ पर आपको ऊर्जा एनर्जी की सप्लाई करनी पड़ेगी, तभी तो यह इलेक्ट्रॉन बाहर जाएगा। इसका मतलब कि यहाँ पर ऊर्जा हमें प्रदान करनी पड़ती है बाहर से, इसलिए यह धनात्मक होती है। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि जब हम ऊर्जा प्रदान करते हैं तो आयनन एंथैल्पी धनात्मक होती है। आप देख सकते हैं परमाणु से इलेक्ट्रॉन को पृथक करने में हमेशा ऊर्जा की आवश्यकता होती है, अतः आयनन एंथैल्पी हमेशा धनात्मक होती है। बहुत इंपॉर्टेंट ये है कि आपको पता होना चाहिए कि अगर आपके एग्जाम में कोई आपसे प्रश्न करे तो आपको पता होना चाहिए कि आयनन एंथैल्पी हमेशा धनात्मक होती है, ये कभी भी ऋणात्मक नहीं होती। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि आयनन एंथैल्पी हमेशा धनात्मक होती है। रीजन क्या है कि सोडियम हो या सोडियम प्लस, अगर आप किसी परमाणु या किसी आयन या किसी तत्व से इलेक्ट्रॉन को बाहर निकालते हैं तो आपको बाहर से ऊर्जा यानी एनर्जी को देना पड़ता है, तभी वहां से इलेक्ट्रॉन का रिमूवल होगा। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इस बात को याद रख, रखना है आपको कि आयनन एंथैल्पी सबसे पहले आइसोलेटेड गैसियस एटम, जिसे हम बोलते हैं कि गैसीय अवस्था में आपका तत्व होना चाहिए। दूसरा, आयनन एंथैल्पी हमेशा धनात्मक होती है। ये कुछ पॉइंट्स हैं जो आपको अपने दिमाग में रखने हैं और याद रखने हैं। बहुत ही आसान है कि अगर हम किसी तत्व से इलेक्ट्रॉन, एक इलेक्ट्रॉन को बाहर करते हैं तो उसे हम आयनन एंथैल्पी कहते हैं, लेकिन यहाँ पर ये इंपॉर्टेंट है कि उसकी अवस्था गैसीय अवस्था होनी चाहिए। आगे बढ़ते हैं बच्चों, यहां पर लिखा है कि आयनन एंथैल्पी मैक्सिमम उत्कृष्ट गैसों के लिए होती है जो पूर्ण इलेक्ट्रॉन कोश रखती है तथा इनके इलेक्ट्रॉन विन्यास बहुत ही स्थायी होते हैं। इस बात को समझेंगे कि कैसे हम नोबल गैसेस या उत्कृष्ट गैसों के बारे में बोल सकते हैं कि इनकी आयनन एंथैल्पी बहुत ज्यादा स्टेबल है। तो आइए देखते हैं। तो बच्चों यहां पर अब हम समझेंगे कि कैसे आपका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन और इलेक्ट्रॉनिक विन्यास आयोनाइजेशन एनर्जी या आयनन एंथैल्पी के लिए उपयोगी है। तो आइए देखते हैं, यहां पर हम समझते हैं। अब देखिए बच्चों, यहाँ पर हमने सोडियम और नियॉन का एग्जाम्पल लिया है। हम जानते हैं कि नियॉन एक उत्कृष्ट गैस है, एक नोबल गैस है। यहाँ पर हम इलेक्ट्रॉनिक विन्यास के माध्यम से समझेंगे कि किस तरह यहाँ पर आयोनाइजेशन एनर्जी नियॉन की ज्यादा होगी आपके सोडियम के कंपैरिजन या तुलना में। तो आइए देखते हैं कि यहाँ पे देखते हैं कि सोडियम गैस जब सोडियम प्लस गैसीय अवस्था में परिवर्तित होता है तो इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास यहां पर आप देखिए one S two, two S two, two P six, three S one, जबकि सोडियम प्लस में यह कन्वर्ट होता है one S two, two S two, two P six. मतलब यहां पर हमें क्या समझ में आता है कि पहले यह अस्थायी था, अनस्टेबल था, जब एक इलेक्ट्रॉन को निकाल दिया गया तो ये स्थायी यानी स्टेबल हो गया, यहां पर ये स्थायी हो गया। तो यहां पर हमने बोला आयोनाइजेशन एनर्जी वन। यहां पर हमें यह समझ में आया कि ये पहली आयोनाइजेशन एनर्जी है और यहां पर यह अस्थाई से अनस्टेबल से स्थायी हो गया, मतलब स्टेबल हो गया। नियॉन का केस देखेंगे, यहां पर हम क्या देखते हैं कि इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास, जिसे हम इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन भी बोलते हैं, यहां पर one S two, two S two, two P six है। यहाँ पर ये स्टेबल है। जब आपने यहाँ पर हमने बाहर से ऊर्जा सप्लाई की, हमने बाहर से ऊर्जा सप्लाई की और ऊर्जा सप्लाई करने के कारण यहाँ पर एक इलेक्ट्रॉन को निकाला गया। जब एक इलेक्ट्रॉन को निकाला गया तो यहाँ पर देखा गया कि यह स्थायी से अस्थायी हो गया। इसका रीजन क्या था कि पहले इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास बहुत स्टेबल था, यहाँ पर इसका ऑक्टेट, जिसे हम अष्टक भी कहते हैं, पूर्ण था। तो ये बात हमें समझ में आती है कि नोबल गैसेस के केस में हमें बहुत ज्यादा ऊर्जा देनी पड़ेगी इलेक्ट्रॉन को निकालने के लिए। तो यहां पर अगर हम बात करें कि आयोनाइजेशन एनर्जी, जिसे हम आयनन एंथैल्पी भी बोलते हैं, वो उत्कृष्ट गैसों के लिए बहुत ज्यादा होती है, मतलब हमें बाहर से बहुत ज्यादा ऊर्जा प्रदान करनी होगी तभी जाकर उसका इलेक्ट्रॉन बाहर जाएगा। तो यहां पर अगर हम आयोनाइजेशन एनर्जी की बात कर रहे हैं तो हम बोल सकते हैं कि आयोनाइजेशन एनर्जी पहला, क्योंकि हम यहाँ पे पहला आयोनाइजेशन एनर्जी नियॉन का बहुत ज्यादा होगा आयोनाइजेशन एनर्जी सोडियम से। इससे हमें क्या समझ में आता है कि हमें बाहर से ज्यादा ऊर्जा देनी पड़ेगी नियॉन के केस में, तभी हम इलेक्ट्रॉन को निकाल पाएंगे। यहां पर यह स्थायी था, स्टेबल था और जबरदस्ती ऊर्जा प्रदान करके हमने इलेक्ट्रॉन को बाहर निकाला, जिसके कारण वह अस्थायी हो गया, मतलब अनस्टेबल हो गया। लेकिन सोडियम के केस में ये खुशी खुशी सोडियम प्लस हो गया। इसका रीजन क्या था कि जैसे हमने थोड़ी सी एनर्जी दी, उसने अपने इलेक्ट्रॉन को बाहर निकाल दिया और वो स्थायी हो गया। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है जहां पर हम समझते हैं कि आयनन एंथैल्पी मैक्सिमम होती है उत्कृष्ट गैसों के केस में, जो पूर्ण इलेक्ट्रॉन कोश मतलब क्लोज इलेक्ट्रॉन शेल रखते हैं तथा इनके इलेक्ट्रॉन विन्यास बहुत स्थायी होते हैं। तो यहां पर हमने क्या समझा नियॉन के केस में कि कैसे उसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास स्थायी था, जबरदस्ती ऊर्जा प्रदान करके हमने उसे अस्थायी कर दिया। फिर आगे देखते हैं बच्चों, जबकि मिनिमम क्षारीय धातुओं के लिए होती है आयनन एंथैल्पी का मान बहुत कम होता है। क्षारीय धातु मतलब जैसे सोडियम, पोटेशियम, लिथियम, वर्ग एक के तत्व, वर्ग एक के तत्व क्षारीय धातु कहलाते हैं। तो यहाँ पर हमें ये बात समझ में आती है कि नोबल गैसेस के लिए आयोनाइजेशन एनर्जी, प्रथम आयोनाइजेशन एनर्जी, प्रथम आयनन एंथैल्पी बहुत ज्यादा होगी, जबकि क्षारीय धातु के केस में वह बहुत ही कम होगी। तो यहाँ पर ये बात हमें समझ में आती है। आगे बढ़ते हैं बच्चों, अब हम देखते हैं कि जब हम बाएं से दाएं तरफ पीरियोडिक टेबल में जाते हैं तो प्रथम आयोनाइजेशन एनर्जी ज्यादा होती है, उसकी वृद्धि होती है। अगर पीरियोडिक टेबल को आप देखो तो आपको समझ में आएगा कि जब हम बाएं से दाएं की ओर जाते हैं तो हमें उत्कृष्ट गैसें मिलती हैं और वहां पर मैक्सिमम आयोनाइजेशन एनर्जी यानी मैक्सिमम आयनन एंथैल्पी होता है। तो इस बात को हम जरा उदाहरण से भी समझने की कोशिश करते हैं, आइए देखते हैं। तो बच्चों आप बोर्ड पे देख सकते हो कि मैंने तत्वों के नाम लिखे हैं। यहां पर हमने वर्ग एक, वर्ग ऑक्सीजन का और फिर फ्लोरीन और उत्कृष्ट गैसों का लिखा है। जैसे मैंने आपको बोला कि आयनन एंथैल्पी क्या होती है, इलेक्ट्रॉन त्यागने की प्रकृति होती है, इलेक्ट्रॉन को बाहर निकालने की प्रकृति होती है। तो यहाँ पर ये प्रकृति सबसे ज्यादा लिथियम, सोडियम, पोटेशियम के केस में आती है, क्योंकि हमने सुना है लिथियम लिथियम प्लस बनाता है, सोडियम सोडियम प्लस का निर्माण करता है, मतलब इलेक्ट्रॉन को निकाल कर ये स्थायी हो जाते हैं। जबकि आपने सुना है कि fluorine, chlorine, oxygen, fluorine fluorine minus यानी फ्लोरीन के ऋणायन का निर्माण करता है, ऑक्सीजन O2 माइनस का निर्माण करता है। यहां पर इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने की प्रकृति है, जबकि यहां पर इलेक्ट्रॉन त्यागने की प्रकृति है। तो इलेक्ट्रॉन त्यागने की प्रकृति ही आयनन एंथैल्पी कहलाती है। यहां पर हमें ये चीज समझ में आती है कि जो हमारी वर्ग एक, वर्ग दो में बहुत ज्यादा इलेक्ट्रॉन त्यागने की प्रकृति होती है, मतलब इनका आयनन एंथैल्पी बहुत कम होता है। रीजन क्या है कि ये बहुत जल्दी अपने इलेक्ट्रॉन को अपने कक्ष से बाहर निकाल देते हैं और जल्दी से स्थायी हो जाते हैं, जबकि इधर के जो तत्व होते हैं उनमें इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने की प्रकृति होती है। तो जो तत्व बहुत जल्दी से इलेक्ट्रॉन को त्याग दे तो उसकी आयनन एंथैल्पी कम होगी। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट कि जो तत्व अपने इलेक्ट्रॉन को बहुत आसानी से गैसीय अवस्था में त्याग दे उसकी आयनन एंथैल्पी बहुत कम होगी। तो बच्चों आगे देखते हैं।
यहां पर हम देखते हैं कि बाएं से जब हम दाएं तरफ बढ़ते हैं तो प्रथम आयनन एंथैल्पी के मानों में सामान्यतः वृद्धि होती है। मतलब क्या, यहां पर जब हम लेफ्ट से राइट की ओर जाते हैं, बाएं से दाएं की ओर जाते हैं, तो यहां पर इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने की प्रकृति होती है, जबकि वर्ग एक, वर्ग दो और वर्ग तीन में, यहां पे ग्रुप थर्टीन में वहां पर इलेक्ट्रॉन त्यागने की प्रकृति होती है। तो इलेक्ट्रॉन त्यागने की प्रकृति बहुत आसानी से हमें लेफ्ट और जो बाएं तरफ के तत्वों में ज्यादा मिलती है। यही कारण है कि जब हम बाएं से दाएं की तरफ जाते हैं तो आयनन एंथैल्पी की मात्रा में वृद्धि होती है। यहां पर आप देख सकते हैं लिखा हुआ है, जबकि हम वर्ग में जब नीचे की ओर आते हैं तो उनके मानों में कमी आती है। अब देखिए इस बात को हम कैसे समझ सकते हैं। यहां पर देखिए बच्चों कि अगर हम लिथियम की बात करें, अगर हम लिथियम की बात करें तो ये लिथियम प्लस का निर्माण करेगा। सोडियम की बात करें तो यह सोडियम प्लस का निर्माण करेगा गैसीय अवस्था में। बहुत इंपॉर्टेंट कि हमें गैसीय अवस्था ही लेनी है। तो यहां पर हमने देखा, अब देखिए अगर मैं लिथियम में आप क्या देखते हैं कि इसके प्रथम शेल यानी कक्ष में दो इलेक्ट्रॉन है, जबकि यहां पर एक इलेक्ट्रॉन है। और यहां सोडियम के केस में यहां पर इसके तीन कक्ष होते हैं। और अब देखिए बच्चों यहां पर नाभिक से इलेक्ट्रॉन की दूरी ज्यादा है, यहां पर ये इलेक्ट्रॉन नाभिक से दूरी पर स्थित है। नाभिक से दूरी पर स्थित होने के कारण जब हम इसे थोड़ा सा भी एनर्जी या ऊर्जा देंगे तो ये जल्दी से बाहर चला जाएगा, जबकि यहां पर नाभिक और इलेक्ट्रॉन जो बाह्यतम कक्ष में इलेक्ट्रॉन है, नाभिक और इलेक्ट्रॉन के बीच, इलेक्ट्रॉन के बीच जो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, यहां पर जो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स है, जो बल है वो ज्यादा है। नाभिक और इलेक्ट्रॉन के बीच का बल यहां ज्यादा है, के बीच बल ज्यादा है, मतलब क्या यहाँ पे इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ज्यादा है। नाभिक में प्रोटॉन्स हैं, नाभिक में प्रोटॉन्स हैं, वो इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर बहुत टाइट से खींच के, बहुत टाइट से आकर्षित करके रखेंगे, जबकि यहां पर प्रोटॉन से दूरी है इलेक्ट्रॉन की, जिस कारण ये इलेक्ट्रॉन समय मिलते ही, ऊर्जा मिलते ही तुरंत निकल जाएगा। मतलब जब हम वर्ग में ऊपर से नीचे की ओर आते हैं तो आयनन एंथैल्पी के मान में कमी आती है, मतलब थोड़ा सा ही ऊर्जा देने पर ये इलेक्ट्रॉन चला जाएगा। यहाँ पर क्या समझ में आता है कि जैसे जैसे हम नीचे की ओर आते हैं तो परमाणु का आकार में वृद्धि होती है। परमाणु के आकार में वृद्धि होने के कारण बाह्यतम इलेक्ट्रॉन, जो लास्ट में इलेक्ट्रॉन उपस्थित होता है, उसकी नाभिक से दूरी ज्यादा होती है। दूरी ज्यादा होने के कारण वो इलेक्ट्रॉन थोड़े से ही ऊर्जा देने पर आसानी से निकल जाता है। तो ये बात हमें यहाँ पर समझ में आई। आगे बढ़ते हैं बच्चों। देखिए तो यहाँ पर हमें क्या समझ में आता है पीरियोडिक टेबल देखने पर कि जब हम बाएँ से दाईं ओर जाते हैं तो आयोनाइजेशन एनर्जी इंक्रीज होती है, क्योंकि वहाँ पर होता है नोबल गैस। जबकि हम ऊपर से नीचे की ओर आते हैं तो आयनन एंथैल्पी का मान घटता है, आयनन एंथैल्पी की वैल्यू डिक्रीज होती है। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि आयनन एंथैल्पी डिक्रीज होगी वर्ग में जब हम ऊपर से नीचे की ओर आएँगे। आगे देखते हैं इस प्रश्न में क्या आपसे पूछा जा रहा है कि द्वितीय आवर्त के तत्वों में वास्तविक आयनन एंथैल्पी का क्रम इस प्रकार है, बेरिलियम का बोरॉन से अधिक क्यों है। आइए इसे समझते हैं कि इस तरह के प्रश्नों को हम कैसे कर पाएँगे। तो बच्चों क्वेश्चन में आपसे बोल रहा है कि बेरिलियम की आयोनाइजेशन एनर्जी, जिसे हम आयनन एंथैल्पी भी बोलते हैं, वो बोरॉन से अधिक क्यों है, जबकि होना क्या चाहिए। जैसा कि हमने देखा कि जब हम पीरियोडिक टेबल में लेफ्ट से राइट की ओर जाते हैं, मतलब बाएँ से दाएँ तरफ जाते हैं, तो आयोनाइजेशन एंथैल्पी यानी आयोनाइजेशन एनर्जी आयनन एंथैल्पी का मान अधिक होता है, मतलब ज्यादा होता है। तो आइए इसको जरा समझते हैं कैसे। अगर हम यहाँ पर पीरियोडिक टेबल की बात करें तो lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, neon. तो यहाँ पर एक्सपेक्टेड क्या था कि लिथियम, फिर यहाँ पर नियॉन की आयनन एंथैल्पी सबसे ज्यादा होनी चाहिए, मतलब यहाँ पे इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए हमें बहुत ज्यादा ऊर्जा की जरूरत है। उसके बाद फ्लोरीन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, कार्बन। अब यहाँ पे देखिए कि ये हमारी एक्सपेक्टेड सीरीज थी जहाँ पर बेरिलियम को पीछे होना चाहिए था और बोरॉन को आगे, मतलब बोरॉन के लिए हमें ज्यादा ऊर्जा की जरूरत होनी चाहिए थी प्रथम आयनन एंथैल्पी के केस में। लेकिन यहाँ पर हमें मिलता क्या है कि यहाँ पर बोरॉन आगे यहां पर बेरिलियम आगे और बोरॉन पीछे है। इसका रीजन देखिए, अगर हम इसके इलेक्ट्रॉनिक विन्यास को देखें तो हमें ये चीज समझ में आएगी। यहां पर देखिए बेरिलियम one S two, two S two, यहां पर इसका एस कक्षक पूर्ण रूप से भरा, भरा हुआ है, ये पूरा फुल फिल्ड है। यहां पर इलेक्ट्रॉनिक विन्यास one S two, two S two, two S two मतलब यहां पर इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन एस ऑर्बिटल यानी एस कक्षा में संपूर्ण रूप से दो इलेक्ट्रॉन भरे हुए हैं और ये फुलफिल्ड है। जबकि यहां पर एक इलेक्ट्रॉन निकालने के बाद one S two, two S one हो गया। यहां पर क्या समझ में आता है कि बेरिलियम स्थायी था, बेरिलियम स्थायी था, लेकिन जबरदस्ती उसमें ऊर्जा प्रदान करके उसे अस्थायी किया गया। जबकि यहां पर देखिए बोरॉन का केस, जहां पर बोरॉन बोरॉन प्लस हो जाता है, यहां पे देखिए कि पहले यह अस्थायी था, जब इसने एक इलेक्ट्रॉन निकाला तो यहाँ पे ये स्थायी हो गया, मतलब बोरॉन के केस में हमें कम ऊर्जा की जरूरत है, बोरॉन के केस में हमें कम ऊर्जा की जरूरत है। तो इस चीज को हम यहाँ पे लिख सकते हैं कि यहाँ पर हमें कम ऊर्जा की जरूरत है, क्योंकि ये अनस्टेबल था, ये अनस्टेबल था, जैसे थोड़ी सी ऊर्जा प्रदान की यह स्थायी हो गया, लेकिन यहां पर यह स्थायी था, यहां पर हमें ज्यादा ऊर्जा की जरूरत है। ज्यादा ऊर्जा की जरूरत मतलब इसका आयनन एंथैल्पी ज्यादा होगा। तो यहां पर हमें समझ में आ गया कि बेरिलियम के लिए हमें ज्यादा ऊर्जा की जरूरत है और बोरॉन के लिए कम, इसलिए ये ट्रेंड इस प्रकार आता है। तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये इस तरह के क्वेश्चन ही आपको आयनन एंथैल्पी में एग्जाम में पूछे जाएंगे, तो इसे वेरी इंपॉर्टेंट करके रखिए। तो आइए देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। यहां पर बोल रहा है कि आयनन एंथैल्पी का क्रम इस प्रकार है, जहां पर हम देख रहे हैं कि ऑक्सीजन की नाइट्रोजन और फ्लोरीन से कम क्यों है आयनन एंथैल्पी। तो आइए देखते हैं, इसे समझते हैं कि किस प्रकार हम इस तरह के क्वेश्चन को कर सकते हैं। तो आइए देखते हैं। तो बच्चों इस क्वेश्चन में देखिए आपसे पूछ रहे हैं कि ऑक्सीजन की आयनन एंथैल्पी नाइट्रोजन और फ्लोरीन से कम क्यों है। तो इसे भी हम इलेक्ट्रॉनिक विन्यास के माध्यम से समझेंगे। सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि आयनन एंथैल्पी के जब भी कोई प्रश्न आए तो आप उसे सिर्फ इलेक्ट्रॉनिक विन्यास से सॉल्व करें, ये बहुत जरूरी है। नहीं तो आप अगर नॉर्मल ट्रेंड को फॉलो करने जाएंगे, नॉर्मल ट्रेंड को फॉलो करना है, लेकिन बहुत जगह हमारे क्वेश्चंस एक्सेप्शंस आ जाते हैं और वहां पर स्टेबिलिटी और अनस्टेबिलिटी की बात होती है। तो रीजन ये है कि इसके लिए आप इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन यानी इलेक्ट्रॉनिक विन्यास का उपयोग करें। तो आइए देखते हैं इस प्रश्न को।
तो बच्चों यहाँ पर हमें क्या समझ में आता है, नॉर्मल ट्रेंड यहाँ पे देखिए नाइट्रोजन ऑक्सीजन फ्लोरीन, यहाँ पर आपका ये ट्रेंड आता है कि ऑक्सीजन का, यहाँ पर देखिए बच्चों यहाँ पे हम लिख देते हैं जो ट्रेंड हमें रिसीव हुआ है कि ऑक्सीजन नाइट्रोजन का, यहाँ पे एक बार प्रश्न को आप देख सकते हैं कि यहाँ पर ऑक्सीजन नाइट्रोजन से पीछे है, मतलब कार्बन के पास है, तो यहाँ पर ऑक्सीजन नाइट्रोजन और फ्लोरीन। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि कैसे हम इस चीज को कर सकते हैं। अब देखिए बच्चों यहाँ पर क्या हुआ है कि यहाँ पर अगर हम इन सभी को देखें तो यहाँ पर ऑक्सीजन पीछे है नाइट्रोजन से। इसका रीजन क्या है? फ्लोरीन से पीछे है, समझ में आता है क्योंकि ये ट्रेंड है। यहाँ पर बाएँ से जब हम दाएँ की ओर जाते हैं तो IONIZATION ENTHALPY यानी जिसे आयनन एंथैल्पी बोलते हैं उसका मान बढ़ता है। तो ऑक्सी यहाँ पर फ्लोरीन की वैल्यू ज्यादा है, ये बात क्लियर है, ये ट्रेंड में है क्योंकि बाएँ से जब दाएँ की ओर जाते हैं तो फ्लोरीन का की वैल्यू आयनन एंथैल्पी की ज्यादा आएगी। लेकिन यहाँ पर दिक्कत होती है नाइट्रोजन के साथ। इसका रीजन हम समझते हैं कि नाइट्रोजन के केस में अगर हम उसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास देखें तो आप देख सकते हैं one S two, two S two, two P three या स्थायी है। ये क्या है बच्चों, ये आधा भरा हुआ है टू पी, ये हाफ फिल्ड है, इसका मतलब ये स्टेबल है। जबकि हमने ऊर्जा प्रदान करके इलेक्ट्रॉन को बाहर निकाला तो ये टू पी टू हो गया, ये अस्थाई हो गया, ये अनस्टेबल हो गया। जबकि ऑक्सीजन के केस में देखिए ऑक्सीजन से ऑक्सीजन प्लस हो रहा है, यहाँ पर one S two, two S two, two P four, फिर ये ऑक्सीजन प्लस जब होता है तो one S two, two S two और टू पी थ्री। इसका मतलब क्या है कि यहाँ पर ये अस्थायी था, अब ये स्थायी हो गया, ये स्टेबल हो गया है। मतलब ऑक्सीजन से अगर आपको ऑक्सीजन प्लस करना है तो आपको थोड़ा सा, अगर आपने उसमें ऊर्जा प्रदान की तो वो स्टेबल हो जाएगा, लेकिन नाइट्रोजन के केस में बेचारा वह अस्थायी हो गया, उसे ये चीज पसंद नहीं आई, यहाँ पर उसे जबरदस्ती ज्यादा ऊर्जा देनी होगी। यही रीजन है कि IONIZATION ENTHALPY यानी आयनन एंथैल्पी नाइट्रोजन की ज्यादा होती है ऑक्सीजन से। यहाँ पर ये चीज यहाँ पर हम देख सकते हैं और यहाँ पर हम इस बात को लिखते हैं कि IONIZATION ENTHALPY नाइट्रोजन की ज्यादा होगी ऑक्सीजन से, लेकिन प्रथम IONIZATION ENTHALPY, हमने सिर्फ यहाँ पर IONIZATION ENTHALPY वन की बात की है, यहाँ पर हमने उसके तटस्थ अवस्था से जो प्रथम अवस्था आएगी आयनन एंथैल्पी की उसकी बात कर रहे हैं। तो यहाँ पे फर्स्ट आयोनाइजेशन एनर्जी, प्रथम आयनन एंथैल्पी की बात हो रही है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आगे बढ़ते हैं बच्चों, तो देखिए यहाँ पे ट्रेंड में आप देख सकते हैं कि मैंने वहां पर निशान लगाया है कि कैसे आयोनाइजेशन एनर्जी इंक्रीज होती है, लेकिन नाइट्रोजन और ऑक्सीजन के केस में जाकर वो फंस जाती है। इसका रीजन क्या है कि क्यों? क्योंकि नाइट्रोजन स्टेबल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन में था, स्थायी था, बहुत स्टेबल था, उसे जबरदस्ती ऊर्जा प्रदान करके अस्थायी किया गया। तो यही रीजन है कि नाइट्रोजन की प्रथम आयनन एंथैल्पी ज्यादा होगी ऑक्सीजन के तुलना में। तो ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों। आगे तो ये लेक्चर में हमें क्या समझ में आया कि आयनन एंथैल्पी हम कैसे निकाल सकते हैं, आयनन एंथैल्पी क्या होती है। तो बच्चों आप इस लेक्चर को बहुत अच्छे से समझिए, पढ़िए और इस पर बहुत सारे जो क्वेश्चंस हम नेक्स्ट लेक्चर में कराएंगे उसे सॉल्व करिए। तब तक के लिए धन्यवाद, thank you so much. हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए और हर एक प्रश्न जो आपको क्लास में कराया जाता है उसे अपने से प्रैक्टिस करिए। Thank you so much.